Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आयुष यानी B A M S, B H M S, B S M S, B U M S की counselling के रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग अभी स्टार्ट हैं और इसकी लास्ट डेट सेकेंड दिसंबर 2020 है। डबल ए ट्रिपल सी द्वारा जो all India government quota, all India government aided quota, central university, national institution, deemed university के लिए जो counselling करवाई जाती है उसके रूल्स एमसीसी के रूल्स से कुछ अलग हैं। तो आज इस वीडियो में हम डबल ए ट्रिपल सी के counselling रूल के बारे में बात करेंगे। इसके साथ ही ये भी चर्चा करेंगे कि आपको counselling के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी जो आपको कॉलेज अलॉट के टाइम पर कॉलेज में डिपॉजिट करने होंगे। तो सबसे पहले इसके counselling रूल के बारे में बात करें तो डबल ए ट्रिपल सी द्वारा तीन राउंड की counselling सभी कोटा यानी all India government quota, all India government aided quota, central university, national institute और डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए करवाई जाती है। थर्ड राउंड को मोपअप राउंड और थर्ड राउंड दोनों के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट राउंड की बात करें तो फर्स्ट राउंड एग्जिट राउंड है। जो कैंडिडेट फर्स्ट राउंड के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको गवर्नमेंट के लिए इलेवन थाउजेंड रुपीज़ यानी कि इसमें one thousand rupees registration fee pay करनी होगी जो नॉन रिफंडेबल है, और ten thousand rupees security money deposit करनी होगी जो कंडीशन के साथ रिफंडेबल है। डीम्ड की कंडीशन में फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ डिपॉजिट करने होंगे जिसमें फिफ्टी थाउजेंड सिक्योरिटी मनी है। जिन कैंडिडेट को फर्स्ट राउंड में सीट मिल जाती है तो वो उसको ज्वाइन भी कर सकते हैं। उसको अगर छोड़ते हैं इन दोनों कंडीशन में उसकी सिक्योरिटी मनी है वो रिफंड हो जाएगी और वो नेक्स्ट राउंड की counselling के लिए एलिजिबल होंगे। सेकेंड राउंड में सीट मिलने पर अगर कोई कैंडिडेट उसको ज्वाइन नहीं करता है तो उसकी सिक्योरिटी मनी रिफंड होगी और वो थर्ड राउंड की counselling के लिए एलिजिबल होगा और स्टेट counselling के लिए भी एलिजिबल रहेगा। अगर वो सेकेंड राउंड में अलॉटेड सीट ज्वाइन कर लेता है तो वो डबल ए ट्रिपल सी के थर्ड राउंड यानी मोपअप राउंड में तो इस सीट को अपग्रेड कर सकता है, मगर अदर counselling जैसे स्टेट counselling इत्यादि के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा।
बात करें हम थर्ड राउंड की यानी मॉपअप राउंड की, तो ये फ्री एग्जिट नहीं है। अगर आपको सीट अलॉट हो जाती है और आप उस सीट को ज्वाइन नहीं करते हैं तो आप स्टेट counselling के लिए और अदर counselling के लिए तो एलिजिबल रहेंगे, मगर आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाएगी। अगर ज्वाइन कर लेते हैं तो अदर counselling जैसे स्टेट counselling इत्यादि के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। ये तीनों राउंड कंप्लीट होने के बाद जो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा और all India government aided quota की वैकेंट सीट रहेंगी वो स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी, नेशनल इंस्टीट्यूट और डीम्ड यूनिवर्सिटी की जो वैकेंट सीटें रहेंगी वो कंसर्न्ड इंस्टीट्यूट को ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। इसके अलावा हम बात करें आगे इसके डॉक्यूमेंट्स की, तो आपको एक ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में फोटोकॉपी का भी सेट लेके जाना है जो सेल्फ अटेस्टेड होगा, यानी कि कैंडिडेट उस पर सिग्नेचर करेगा। ये आपको कॉलेज में डिपॉजिट करने हैं। ये डॉक्यूमेंट्स हैं, एडमिट कार्ड हो गया जो एनटीए की तरफ से इश्यू किया गया था, रिजल्ट रैंक लेटर जो आपकी रिजल्ट की कॉपी है। अगर आपके हाई स्कूल सर्टिफिकेट में डेट ऑफ बर्थ नहीं है तो आपको डेट ऑफ बर्थ के लिए अलग से सर्टिफिकेट ले जाना होगा। इसके अलावा टेंथ का सर्टिफिकेट, टेन प्लस टू का सर्टिफिकेट और टेन प्लस टू की मार्कशीट की आवश्यकता होगी। इसके बाद में एट पासपोर्ट साइज के फोटोग्राफ लेके जाने हैं जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय सबमिट किए थे। एंड नीट का जो एप्लीकेशन फॉर्म आपने फिल किया था वही आपको आठ पासपोर्ट साइज की कलर्ड फोटोकॉपी लेके जानी है, फोटोग्राफ लेके जानी है। इसके बाद में प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर जो ऑनलाइन जनरेट होगा डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट से मिल जाएगा, वो आपको लेके जाना है। इसके बाद में ID proof, Aadhaar, PAN, driving licence, passport इत्यादि इनमें से कोई भी हो सकता है, वो आपको लेकर जाने हैं। तो ये तो हो गए आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ एक सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी लेके जाना है। इसके अलावा जो candidate S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस से हैं वो अपना अलग से सर्टिफिकेट लेके जाएंगे इस कैटेगरी का। जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं वो भी सर्टिफिकेट लेके जाएंगे इसमें। इसके अलावा जो बी एस एम एस में एडमिशन लेना चाहते हैं वो टेंथ स्टैंडर्ड उनका तमिल का सर्टिफिकेट होना चाहिए, और जो उर्दू में लेना चाहते हैं एडमिशन बी यू एम एस में लेना चाहते हैं तो उनके टेंथ स्टैंडर्ड में उर्दू होनी चाहिए, इसका सर्टिफिकेट उनके साथ में होना चाहिए। तो इस प्रकार से ये डॉक्यूमेंट्स हैं इसमें।
इसके अलावा जो डीम्ड यूनिवर्सिटी है उसमें किसी प्रकार का E W S, O B C, S C, S T, P W D का कोटा नहीं होता है। प्राइवेट इंस्टीट्यूट के लिए आपको स्टेट में 15% ऑल इंडिया कोटा के लिए आप हर एक स्टेट में एडमिशन ले सकते हैं उसमें। तो स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी से आप टच में रहें। अगर आप प्राइवेट के 15% ऑल इंडिया कोटा में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके लिए स्टेट काउंसलिंग अथॉरिटी ही काउंसलिंग करवाएगी, तो आप वहां से काउंसलिंग करवा के एडमिशन ले सकते हैं। डबल ए ट्रिपल सी द्वारा government, government aided, deemed, central university और नेशनल इंस्टीट्यूट के लिए काउंसलिंग करवाई जाएगी। तो ये जानकारी थी इसके रूल्स के बारे में। अब मैं आपको बता दूं कि चॉइस फिल आपने बड़े ही ध्यान से करना है। टॉप से लोएस्ट के क्रम में आपने चॉइस फिल करनी है। चॉइस फिल करने से पहले आप डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पर जाएंगे तो डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पर आपको ये एक ये पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट का ऑप्शन मिलेगा। इस पर आप क्लिक करके सभी के बारे में इनकी फ़ीस चेक कर लें और बॉन्ड डिटेल चेक कर लें। चॉइस फिल करने से पहले जिन जिन कॉलेज का आपने चॉइस फिल करना है उस कॉलेज की फ़ीस और बॉन्ड के बारे में डिटेल ले लें यहाँ से। तो ये जानकारी थी इसके बारे में। बाकी चॉइस फिलिंग के लिए आप हमारी बुक की हेल्प भी ले सकते हैं, जिसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी डाउनलोड किया जा सकता है। तो दोस्तों, नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।